एक महिला थी उसने एक छोटे आजगरसाप को पाला और वो दिन बहर उसके ही साथ खेलती तो वो जैसे जैसे साप बड़ा होता गया उसने उसका खाना कम करता गया तो यह देख के महिला चिंतित हो गई और उसने उसको डॉक्टर के पास लेके गई और डॉक्टर ने पुझा कि ये दिन भर साथ किसके पास रहता है रात को कहा सोता है तो महिला ने बोला ये दिन भर मेरे पास रहता है रात को मेरे पास होता है डॉक्टर बोला ये स्वस्त है ये किसी बड़े शिकार की तैयरी कर रहा है और वो जल्दी आपको खा जाएगा तो महिला ने इस साब को जल से जल जंगल में छोड़ के आ गई और समझदारी से काम लिया तो आपने इस स्टोरी से क्या सीका मुझे कॉमेंट बॉक्स में बताईएगा